Total Gaming ने आपने Face Reveal का Date पता दिया है इस वीडियो में आपको उसके बारे में पता चलेगा Also दूसरे YouTubers and Total Gaming के दोस्टलों का क्या reaction था उनके Face Reveal के announcement पर वो मैं आपको दिखाऊँगा सबसे पहला है जैसा कि आप सब को पता है कि Total Gaming अपने Face Reveal announcement पर 200k comments का target दिये थे आपको बता दूँ वो चीज अलड़ी complete हो चुका है तो इस पर YouTubers का क्या reaction था चलेए मैं आपको दिखायाता हूँ DC Gamers का है Let's Go 200k comments कर दो दोस्तो DC Chorah का है Finally It's Happening All are extremely excited for this from years Mr.RRR जो की वांगलोदेश के बहुत बड़े यूटूबर हैं वो का है Finally अज्जू भाई का Face Reveal और Shocking वाला Emoji Pro Nation का है Most Awaited Time Going to be Started याने कि जिशीज का सब को इंतजार था वो चीज होने वाला है finally Then यही same post उन्हें इंस्टाराम पे भी किया था वहां पे सब के क्या रियक्शन थे चली मैप को वो भी दिखा जाएता हूँ DC Game Man वहां पे भी लिखे One Million कर दो पर वीडियो ढाल दो पुकरा इंसान का है आने दो और फायर वाला Emoji Assassin Army का है वेटिंग Gamer Fleet का है Face Reveal Helping Gamer का है भाई 2023 तक का इंतजा सच में खताम हो जाएगा बताते होए कि बहुत सारे पर यहीं कहते है कि 2023 के एंड में वो कर देंगे Non-stop Gaming का है चलो 2023 में कुछ तो अच्छा होगा FF में I am Bixu का है Here we go Then Rajitro, Fauzi Ajay and Aura Gaming का गया reaction था आप उस स्क्रीन पर देख सकते हैं Also guys क्या Total Gaming का Face TV लीक होते होते रह गया ऐसा मैं क्यू बोलना है क्यू कि Ronny जो कि काफी बड़े YouTuber रहे हो अपने Instagram पे एक Reel अप्लोड किये और उसमें क्या था आप खुद देख लो आप मतलब यह है कि Total Gaming का Face TV लीक होगा उसमें यह लोग भी हो सकते हैं अब बात कर लेते हैं कि Total Gaming का Face TV लीक होगा तीजर कब आएगा So जैसे कि मैंने को वीडियो को स्टार्टिंग में है बता दिया था कि उनको टार्गट तो कम्टीट हो चुका है उसके बाद आज वो अपने शिराम पर ये स्टोर्य अप्लोड किये टीजर के लिए एक दो दिन दे दो मेरे लिए भी काफी बड़ा प्रजेक्ट है यानि कि जब मैं इस वीडियो को डाल लाओ तो उसके एक दिन या फिर दो दिन के बाद आपको वो देखने को मिल जाएगा